अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Mumtaz creation. Friends, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये हाफ स्वेटर का पैटर्न। ये देखिए, यहाँ पर ये मैंने वाइट कलर की एक स्टिच दी है इस तरह से। आप चाहें तो ये एक भी दे सकते हैं या दो भी दे सकते हैं। और इसमें ये मैंने वी नेक दिया है और इसमें ये मैंने दो दो सिलाई कंधों पर और दो सिलाई गले में मैंने ये वाइट की भी दी है। आप चाहें तो ये दे भी सकते हैं और ना चाहें तो आप ये ना भी दें। प्लेन, आप प्लेन कलर का एक ही कलर का बनाना चाहें तो आप वैसे भी बना सकते हैं। ये देखिए, मैंने इसमें बॉर्डर में भी ये बॉर्डर में मैंने इसकी चार सिलाई की है। ये देखिए, बॉर्डर आप जितना चाहें चौड़ा या कम चौड़ा बना सकते हैं, बट नॉर्मली इसमें दो इंच का बॉर्डर बनता है जो हम जेंट्स स्वेटर बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको इसका मेजरमेंट बताऊंगी, तो आप इसका मेजरमेंट नोट कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, ये एक स्टैंडर्ड नाप है एक यंगस्टर के लिए। तो जो हम नॉर्मल फंदे डालते हैं तो हमने बॉर्डर में यहाँ पर हंड्रेड फंदे लिए हैं। आप चाहें तो हंड्रेड से ज़्यादा भी ले सकते हैं, मतलब अगर हेल्थी है जिसके लिए आप बना रहे हैं तो आप एक सौ दस, एक सौ बीस, एक सौ तीस उसी अकॉर्डिंग आप इसके फंदे बढ़ा सकते हैं। तो हमने यहाँ नीचे लिए हैं ये हंड्रेड फंदे और इसमें देख सकते हैं आप, ये मैंने बॉर्डर दो उल्टे दो सीधे का किया है। दो फंदे मैंने ये सीधे बुने हैं और दो फंदे उल्टे, दो सीधे दो उल्टे, इस तरह का ये मैंने इसमें बॉर्डर दिया है। इस बॉर्डर को करने के बाद यहाँ पर मैंने दस फंदे बढ़ाए हैं बॉर्डर के बाद, यानी कि हमारे जो सौ फंदे थे वो हमारे एक सौ दस हो गए हैं। तो आप उसी अकॉर्डिंग इसमें दस फंदे यहाँ पर ऐड कर लीजिए। उसके बाद आपको जितनी भी लेंथ बनानी हो आप उतनी लेंथ इसकी बना सकते हैं। ये देखिए, और साथ में ये जो हम पट्टी है, हमने ये एक पट्टी दी है यहाँ पर, ये वाइट। आप चाहें चाहें तो यहाँ पर दो पट्टी यहाँ से आप स्टार्ट कर सकते हैं और इस पट्टी को यहाँ से दे सकते हैं। इस पट्टी को जो मैंने स्टार्ट किया है तो मैंने यहाँ पे स्टार्टिंग में इसके तीन फंदे बुने हैं और नेक्स्ट सिलाई में जब मैंने उल्टी सिलाई की है तो चार पांच, मैंने हर सिलाई में इसको बढ़ाते गए हैं, हर सिलाई में इसको बढ़ाया। ये पंद्रह सिलाइयों तक इसको यहाँ पर हमने इधर से बढ़ाया, फिर हम ये इधर से एक एक फंदा घटाते गए और इधर को बढ़ाते गए। तो ये जो हमारी ये पट्टी थी ये इधर को इस तरह से इस मुंह में चली। अगर आपको समझ ना आए तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं, मैं आपको इस तरह की पट्टी डालना अपने वीडियो में बता दूंगी। तो इसकी ये लेंथ पूरी होने के बाद नॉर्मल आप इसकी जो से करके लेंथ है, अगर आप इंची टेप से नापना चाहें तो आप इंची टेप से नाप सकती हैं और अगर आप हाथ से नापना चाहें तो आप हाथ से नाप सकती हैं कि जैसे कि हम ऐसे करके नाप लेते हैं कि एक, कि हम नॉर्मली हम अपने हाथ से नापते हैं तो हम बॉर्डर से अलग इसको इस तरह से एक और दो, दो बालिश का ये मैंने बनाया है। अपने हाथ से आप नाप लीजिए जब आप बना रहे हैं। इंची टेप तो आपके पास हर टाइम नहीं होगा, तो आप इसको हाथ से आइडिया लगा लीजिए कि आपको आ, कितना बड़ा बनाना है। ये बना मैं बनाने के बाद जब हम इसके लेंथ हमें आइडिया होगी कि अब हमें यहाँ से कंधे घटा देने चाहिए, तो हम इसके यहाँ से ये कंधे घटाए हैं। वहीं पहले हमने चार, फिर तीन, दो, एक की जैसे हम नॉर्मल सभी घटाते हैं वो हमने यहाँ से ये ये घटाए हैं। और इस तरह से हमने ये पट्टी यहाँ तक पूरी बुनी है। बट एक अगर हम राउंड शेप नेक बनाते हैं तो हमें ये हाफ बुनने के बाद अपनी राउंड शेप देनी होती है। बट अगर हम वी नेक बनाते हैं तो ये हमारे इसी के साथ हमारी ये यहाँ से घटाई स्टार्ट हो जाती है। जो हम यहाँ से ये घटाते हैं तो जो हमारा फर्स्ट फंदा होता है हम यहीं से घटा देते हैं। जब हम यहाँ से चार फंदे घटाते हैं, जब ये चार तीन दो एक का इस तरह से चलता है, साथ में यहाँ से भी हर सिलाई में हम यहाँ से एक एक फंदा घटाते रहते हैं। अगर आपको ये लग रहा है कि ज़्यादा गला फैल रहा है तो आप एक सिलाई छोड़ के भी फंदा बढ़ा सकते हैं, सॉरी घटा सकते हैं। यहाँ से आप इस तरह से घटा सकते हैं। साथ ही साथ में आपका ये वाला कंधा भी यहाँ से घटेगा और नेक भी आपका ये घटता जाएगा। आप इस बात का ध्यान रखें कि जब आपके ये कंधे के ऊपर यहाँ पर ये जो फंदे आए ये बाईस या पच्चीस फंदे ज़रूर बचने चाहिए। उसी हिसाब से आप अपने नेक के फंदों को घटाना एडजस्ट कर लीजिए कि इतने। अब ऐसा ना हो कि आप घटाते जा रहे हैं और आपके यहाँ पे दस से पंद्रह फंदे बचे हैं तो वो फ्रेंड गलत हो जाएगा, क्योंकि हमें यहाँ पर भी एक पट्टी के लिए कंधे जोड़ने के लिए फंदे चाहिए होते हैं। तो इसीलिए ये कम से कम बीस से बाईस फंदे तो होने ही चाहिए। वैसे यहाँ पर पच्चीस फंदे ज़रूरी होते हैं। तो ये बनाने के बाद फिर आते हैं तो फ्रंट पे हमारे जितने फंदे थे हमारे बैक में भी उतने ही फंदे होंगे, हंड्रेड फंदे, और यहाँ पर हमने वन हंड्रेड टेन कर देंगे। और उसी तरह से बैक में इसमें कोई डिजाइनिंग नहीं है, बिल्कुल प्लेन बैक है इसकी, ये देख सकते हैं आप, ये देखिए। और बैक में तो हम आपको पता ही है, हम किसी भी तरह का कोई भी नेक को हम नहीं घटाते हैं, तो ये इसी तरह से रहता है। आगे के फंदे जो हमारे यहाँ पर ये ट्वेंटी टू ट्वेंटी फोर फंदे हैं, ये वाले और ये, इनको हम आपस में यहाँ पर साट देते हैं इस तरह से, और इनको भी हम यहाँ पर साट देते हैं। तो हम ये यहाँ से पीछे के फंदे भी उठाते हैं, ये जो ये फंदे हम अलग से बंद कर देंगे और यहाँ से हम ये फंदे उठाना शुरू करेंगे पीछे से, और ये पूरे इस तरह से हम ये फंदे उठाएंगे। तो हम ये पीछे से एक सिलाई में हम पीछे के फंदे उठा लेंगे, एक सिलाई में हम यहाँ के और एक सिलाई में हम यहाँ के। इस तरह से ये फंदे हम वन ट्वेंटी ही आप उठा लीजिए, वन ट्वेंटी फाइव फंदे, इससे ज़्यादा मत उठाइए वरना वो गला बहुत ज़्यादा फैल जा, जाएगा। तो इसलिए आप वन ट्वेंटी फाइव तक आप इसके ये फंदे उठा लीजिए। और इसमें डबल साइड जो नोक होती है उस वाली से ये सिलाई से नेक वी नेक बनाया जाता है, तो आप ये उससे ये नेक बना सकते हैं। फ्रेंड हम इसकी ये जो हम कांधे की अलग से पट्टी बुनते हैं, इस पट्टी को बुनने के लिए हमें यहाँ से गोलाई में जो हमारा फर्स्ट फंदा होता है उसको हम उन फंदों को हम उठाते हैं। ये फंदे उठाएंगे हम सिक्सटी फंदे, जो ये कंधे के मतलब सिक्सटी फंदे हम यहाँ से यहाँ तक और सिक्सटी फंदे हम यहाँ से यहाँ तक, मतलब सिक्सटी आगे से और सिक्सटी हम पीछे से, यानी कि लगभग हम one twenty one twenty five हम ये फंदे उठाएंगे। ये फंदे उठाने के बाद हम इस तरह से जितनी चौड़ी हमें ये पट्टी रखनी है उतनी हम बुन लें बुन लेंगे। अगर हमें डबल बनाना है तो इस, उसका आप डबल बना लीजिए और उसको अंदर को सिल दीजिए। और जैसे कि ये मैंने सिला हुआ है, ये डबल बनाया है। और अगर आप सिंगल बनाना चाहते हैं तो आप सिंगल बना दीजिए, जितने भी आप चौड़ी पट्टी रखना चाहें। इसी तरह से हम इसका ये वाला जो है इसी तरह से हम इसका ये भी बनाएंगे सेम मेथड से, जिस मेथड से ये बनाया है। इधर भी हमने वन ट्वेंटी फंदे उठाए और इधर भी हम वन ट्वेंटी उठाएंगे। आप काउंट करके तब उठाइए। देखिए बीच में तो हमने कोई घटाया बढ़ाया नहीं है, एक स्ट्रिप्स के साथ हमने ये इस तरह से ये पूरा हाफ स्वेटर बनाया है। बहुत ही लाइट मेजरमेंट है, इसमें कुछ भी मैंने कुछ एक्स्ट्रा नहीं बनाया है, बिल्कुल सिंपल बनाया है, किसी तरह की बुनाई नहीं डाली है। इसे बहुत ही बेसिक है ये, कोई भी बिगनर्स कोई भी इसको बहुत ही इजीली बना सकता है क्योंकि इसमें किसी भी तरह की कोई बुनाई नहीं है। तो फ्रेंड ये था फुल मेजरमेंट एक हाफ स्वेटर का। मैं आपके लिए फुल स्वेटर का भी मेजरमेंट लेके आऊँगी, तो आप बताइएगा कि अगर आपको फुल स्वेटर का मेजरमेंट या आपको किसी भी तरह का कोई मेजरमेंट आप जानना चाहते हैं बेबी स्वेटर का या किसी कार्डिगन का, कोट का, तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइए ताकि मैं उसी उसी बेस पे, उसी टॉपिक पे मैं आपके लिए वीडियो बनाऊं। I hope friend आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स में शेयर भी कीजिए। तो मिलते हैं नई तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।